नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 4 अगस्त shift 3, वो भी higher secondary level का पेपर। देखो सीजीएल में जो भी चेंजमेंट हुए हैं उनको नज़रअंदाज कर दो, केवल क्या है कि पढ़ना वैसे ही है और कट ऑफ टीयर 1 की क्लियर करनी पड़ेगी, ठीक है। तो उस हिसाब से पढ़ना, जैसे पढ़ रहे थे वैसे ही पढ़ो और अच्छे नंबर लाने हैं टायर 1 में, ठीक है। और बाकी एक्स्ट्रा क्या है, कंप्यूटर पढ़ना है और आपको जीएस पढ़ना है, इस पर अब ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। 32 छात्रों का औसत 70 केजी है। यदि शिक्षक के वजन को शामिल किया जाता है तो कक्षा का औसत वजन 70.5 केजी हो जाता है। शिक्षक का वजन ज्ञात कीजिए। देखो शिक्षक के आने से क्या हुआ, वजन बढ़ गया ना, यानी कि वो एवरेज से कुछ ना कुछ तो ज़्यादा लाया होगा। कितना ज़्यादा लाया होगा, 32 लोग थे, एक एक्स्ट्रा हो गया, यानी 33 लोग बढ़ हो गए। और 70 से कितना बढ़ गया, 0.5 के जी, यानी गुणा कर दो 0.5, यानी पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, एक सोलह दशमलव पाँच ज़्यादा रहे होंगे। तो इनको जोड़ दो, कितना हो गया, छियासी दशमलव पाँच के जी। अगला सवाल, 0.4 और 3.6 का मध्यानुपाती क्या हुआ, कुछ नहीं, रूट ले लो, ये तो बहुत बार बता चुका हूँ, CHSL की पूरी शिफ्ट में ये भर भर के पूछे गए थे। तो 4 का रूट लेंगे, देखो यहाँ से लिख सकते कैसे, चार गुणे छत्तीस बटे सौ लिख सकते हैं, और यहाँ से जाएगा तो 2 बाहर आ जाएगा, 6 बाहर आ जाएगा, नीचे 10, छः दूनी बारह, वन पॉइंट टू हो गया। अगला सवाल, दोनों वर्षों में कंपनी बी की कुल बिक्री दोनों वर्षों में कंपनी ई की कुल बिक्री का कितना परसेंटेज है। सबसे पहले देखो बी कहाँ पर, बी ये है, यानी कि जोड़ दोनों को जोड़ देंगे तो कितना मिल जाएगा, 28। ई कहाँ पर, ई ये है, यानी कि पच्चीस सौ आठ, तैंतीस सौ दस, तैंतालीस। इसी का पूछा गया था कितना परसेंटेज है, 28। तो 2800 में हमें सिंपली भाग करना है 43 का। कैसे करते हैं, सीधा सीधा ऑप्शन का सारा, सब में क्या शुरू में 6 है, 6 से कर दो, छः तिया अठारह हो गया, छः चौक चौबीस और एक पच्चीस हो गया, 10 से 8 गया 2 बचा, 7 से 5 गया 2 बचा। अब देखो 5 है, 2 है, 1 है, 4 है। सबसे पहले सबसे बड़ा चेक करते हैं, तो 5 से करेंगे तो कितना हो गया, यहाँ 0 आ गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौको बीस और एक इक्कीस, भाग चला गया, आंसर आ गया। सबसे बड़ा इसलिए चेक करते हैं, अगर मान लो छोटा चेक किया तो हमें डाउट रहता है कि हो सकता है बड़ा वाला भी हो, अब इसलिए क्या करते हैं सबसे बड़ा चेक कर लेते हैं, अगर उसी से भाग चला गया तो नीचे वाले चेक ही नहीं करने पड़ेंगे, अगर सबसे छोटा किया तो ऊपर वाले चेक करने पड़ेंगे, इसलिए सबसे बड़ा सबसे पहले। अगला सवाल, किसी वस्तु का सूची मूल्य ज्ञात कीजिए, उस वस्तु पर 20% की छूट 50 के बराबर। जैसे 100 है मान लो मूल्य, इस पर 20% छूट करेंगे तो 20 रुपए की छूट हो गई, जो बराबर किसके 50 के। मूल्य निकाला तो यानी 100 की वैल्यू क्या गुना हो रहा, 5 गुना हो रहा, क्योंकि 100 हमने मूल्य माना था ना, तो इसका 5 गुना कर दो तो 250 आंसर आ गया। अगला सवाल।
Two x plus one upon three x बराबर ट्वेल्व है तो nine x square plus one upon four x square ज्ञात कीजिए। देखो अब सिंपल सा तीन है, अगर इसका स्क्वायर करते हो तो नीचे नौ होना चाहिए था, लेकिन हुआ किसका होगा, दो का स्क्वायर ऊपर तीन का स्क्वायर, तो इधर क्या करो पूरे में तीन बटे दो का गुणा कर दो, तो तीन बटे दो का गुणा करेंगे दो से दो कट जाएगा यानी थ्री एक्स, इधर तीन से तीन कट जाएगा वन अपॉन टू एक्स आ जाएगा, इधर हो जाएगा twelve into three upon two, दो छक्के बारह छः तीन अठारह आ गया। अब इसका सिंपली स्क्वायर कर दे, देखो अगर बेसिक से करेंगे तो वो भी मैं बता दूंगा, बाकी स्क्वायर करेंगे अठारह का माइनस में टू होता है ना, लेकिन जो नंबर जैसे यहाँ लिखे हैं उसका मल्टीप्लाई और कर दो three into one upon two. अगर यहाँ पर कॉफिशियंट कुछ भी नहीं होता तो सिंपल दो माइनस कर देते, दो से दो गया अठारह, अठारह हम तीन सौ चौबीस, माइनस का तीन, आंसर क्या आ गया तीन सौ इक्कीस। अब हुआ कैसे, जैसे स्क्वायर कर दो इसका तीन त्रिका नौ x square plus one upon four x square और प्लस का two into three x into one upon two x और अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस करते हैं। ये x से x cut गया, दो से दो कट गया, यही तीन तो माइनस कर दिया। ठीक है, अगला सवाल, 2015 और 2016 में हुए लाभों के बीच का अंतर क्या है। देखो 2015 कहाँ पर है, ये है, इसमें कितना 40 से 30 गया 10, क्या हो गया तुम्हारा, आय थी अगर तुम्हारी 40, व्यय हो गया 30, तो प्रॉफिट कितना हुआ दस रुपए का हुआ। इसी तरीके 2016 में देख लो 50, 50 और 30 का डिफरेंस 20, और 20 और 10 का डिफरेंस 10 आ गया, यानी 10 लाख रुपए। अगला सवाल, कॉट माइनस तीन सौ पंद्रह का मान क्या होगा। देखो कॉट तीन सौ पंद्रह की वैल्यू पूछी है, अब यहाँ से क्या करते हैं क्वाड्रेंट देखो, ये होता है यहाँ पर 270, यहाँ पर आ जाता है जीरो और 360, और यहाँ पर होता है तुम्हारा कितना 90, यहाँ पर होता है 180। अब यहाँ देखो इस क्वाड्रेंट में पहुँच रहा है, टेन और कॉट केवल इस थर्ड क्वाड्रेंट में तुम्हारे प्लस के होते हैं, बाकी इसमें माइनस का होगा, इसमें सभी प्लस के होते हैं, इसमें साइन और कॉस होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चेंज करेंगे तो यहाँ लिख सकते हैं, पहले लिख लो 270 प्लस 45, और चेंजमेंट कहाँ पर आता है नब्बे और दो सौ सत्तर पे, चेंज करके लिख दो, माइनस का होगा वो भी माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, यानी टेन पैंतालीस आ जाएगा, टेन पैंतालीस की वैल्यू बना गई। अगला सवाल, त्रिभुज एबीसी में रेखा एबी पर डी बिंदु से एसी और ई बिंदु तक एक रेखा डीई इस प्रकार खींची जाती है कि रेखा डीई बीसी के समांतर हो जाती है, साथ ही एडी अनुपात डीबी का अनुपात इतना है तो रेखा एसी की लंबाई 4.2 सेंटीमीटर है, तो एई की लंबाई क्या होगी। देखो त्रिभुज बना लो, एक हो गया त्रिभुज ए ए बी सी, ठीक है। अब सिंपल सी बात है कि ए बी पर बिंदु डी, और ए सी पर ई, ये भुजा खींची गई, ये पैरेलल बता रहा है किसके, बी सी के। कह रहा ए डी का अगर दो है तो डी बी कितना है, डी बी तुम्हारा पाँच है, यानी कि ये पूरी कितनी हो गई तुम्हारी रेशियो में, सात हो गई। तो इनका भी अनुपात क्या होगा, दो अनुपात सात होगा। ये तो सभी ने सिमिलरिटी पढ़ी होगी। तो ए सी की वैल्यू कितनी दी गई है, फोर पॉइंट टू। ए सी कितना हो जाएगा तुम्हारा पूरा पूरा सात, क्योंकि ये भी सेम अनुपात में बटेंगे, ये सात हो गया, दो अनुपात सात में जैसे ये था, तो यहाँ पर सात की वैल्यू दी थी फोर पॉइंट टू, पूछी थी ए ई यानी कि दो की वैल्यू, तो ये कितना हो गया सात छक्का बयालीस यानी पॉइंट सिक्स गुना छः दूनी बारह, वन पॉइंट टू सेंटीमीटर। अगला सवाल, यदि ए बी से 25 परसेंट अधिक है और बी सी से 15 परसेंट कम है तो ए बी सी का अनुपात क्या होगा। देखो बिल्कुल सिंपल सवाल है, कैसे करना है, जैसे ए हो गया और बी हो गया और सी हो गया, सी बी सी से 15 परसेंट कम है, सी से 15 परसेंट कम का मतलब पचासी हो गया, और ए बी से 25 परसेंट अधिक, 25 परसेंट अधिक का मतलब 125 हो गया। सिंपल सी बात समझना। अब यहाँ पर एक चीज़ थी देखो कि हमें ए और बी का अनुपात कितना चाहिए, केवल ए बी देखो, अगर 125 और अगर 100 लिखते तो 25 चौकू सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच चार का अनुपात चाहिए, इसमें आ रहा पाँच चार का अनुपात नहीं आ रहा, इसमें आ रहा पाँच चार का अनुपात बिल्कुल नहीं आ रहा, इसमें आ रहा सत्रह पना पचासी, सत्रह चौकू अड़सठ, इसमें आ रहा बिल्कुल नहीं आ रहा। तो आंसर तो हमारा यहीं से मिल गया है। क्यों हम रेशियो बराबर करें, यानी कि हम सवाल केवल एक लाइन पढ़कर ही लगा सकते थे। जैसे ही पच्चीस परसेंट मतलब एक बटा चार हो गया, अगर बी चार है तो ए पाँच चाहिए, बस इतना लिखना पड़ता, आंसर लगा लेते। अगला सवाल, दस संख्याओं का औसत सैंतालीस है, औसत को तिरपन करने के लिए उनमें ग्यारहवीं संख्या में कौन सी शामिल की जानी चाहिए। देखो दस संख्याओं का औसत सैंतालीस है, अब तिरपन एवरेज करना है, यानी कि हमें एवरेज से बड़ा नंबर लाना पड़ेगा तभी तो नंबर बन पाएगा तिरपन एवरेज का। तो कितना ज़्यादा लाया, छः, एक आदमी, टोटल कितने हो गए ग्यारह आदमी, यानी ग्यारह छक्का छियासठ ज़्यादा लाना पड़ेगा तब वो एवरेज भी पहुंचेगा। सात छः तेरह तीन हासिल लगा एक, पाँच छः पाँच ग्यारह, यानी कि जो ग्यारहवां नंबर है वो एक सौ तेरह रहा होगा। अगला सवाल, निम्नलिखित गुणनफल को सरल कीजिए। सिंपल सी बात है, देखो किसी न किसी का फैक्टर लिखे हुए हैं, या तो तुम इसी से कर लो या तो ऑप्शन से भी कर सकते हो। ऑप्शन से कैसे, जैसे इसका स्क्वायर होता है, इसका कोई फैक्टर बनता नहीं बनता, जाके इसका फैक्टर बनता है, इसका भी स्क्वायर खोलते या पावर फोर खोलते नहीं बनता, यानी कि केवल ये ऑप्शन बचता था। बाकी अगर करेंगे तो ये ए प्लस बी लिखा, ए माइनस बी लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया, और इधर क्या हो गया x square plus one upon x square. फिर से फार्मूला लगा दो a minus b a plus b वाला, पता है ना सबको, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा x power four minus one upon x power four. अगला सवाल, एक पुलिसकर्मी ने एक चोर को 1200 मीटर की दूरी पर देखा और उसका पीछा करना शुरू कर दिया। चोर बावन मिनट में 6.4 किलोमीटर दौड़ा और पुलिसकर्मी ने भी उतनी ही दूरी 40 मिनट में दौड़कर तय की। चोर ने पकड़े जाने से पहले कितनी दूरी तय की? देखो कितना सिंपल सवाल है। क्या हुआ यहाँ पर 6.4 किलोमीटर डिस्टेंस है तुम्हारी कांस्टेंट हो गई, तो यहाँ से देखो टाइम में तुम्हारा रेशियो कितना आ रहा है, किसका, पुलिस और थीफ का। पुलिस ने क्या किया 40 मिनट, ये लगा बावन, तो यहाँ से देखो चार एकम चार हो गया, चार एकम चार, चार तीन बारह हो गया। ये किसमें टाइम है, अगर डिस्टेंस का अगर हम निकालते तो भी रेशियो क्या होता, सेम होता। क्यों क्या होता है, जब स्पीड कांस्टेंट हो जाती है तो time is directly proportional to D हो जाता है। तो तीन की वैल्यू डिफरेंस दिया था 1200 मीटर। अब वो कह रहा है पकड़े जाने से पहले कितनी दूरी तय की होगी, जितनी पुलिस ने तय की होगी, क्योंकि पकड़े पुलिस ने क्या हुआ, जैसे मान लो चोर यहाँ पर देखा, पुलिस यहाँ, तो कह रहा पकड़े, मान लो यहाँ पर पकड़ा होगा किसने, चोर को पकड़ा, तो टोटल दूरी उसने इतनी तय की होगी चोर ने पकड़े जाने से पहले। तो ये दूरी तय कौन कर रहा है एक्चुअली, पुलिस वाला कर रहा है, यानी दस की वैल्यू निकाल लो, तो बारह सौ बटे तीन गुणे हो गया दस, तीन चौकू बारह, यानी चार हजार मीटर आ गया। हजार से भाग कर दो क्या आ गया, चार किलोमीटर। अगला सवाल, अनिल ने दो वर्ष की सावधि जमा योजना में वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने वाली पाँच परसेंट प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज दर से आठ हजार जमा किए। सावधि जमा परिपक्वता मान ज्ञात कीजिए। कुछ नहीं, सिंपल समय क्या बताना था, उसकी अमाउंट बताना था। तो पाँच परसेंट के लिए कह रहा है, कितने वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए। तो सिंपल सबको याद होगी, रेट याद है ना, पाँच पाँच दस, दस दशमलव दो पाँच, ये हो गया तुम्हारा क्या, ब्याज हो गया। यानी कि तुम्हारा अमाउंट जब तुम्हारा प्रिंसिपल सौ हो तब पाँच परसेंट दो वर्ष के हिसाब से इतना ब्याज मिलेगा। तो अमाउंट कितना बन गया, one one zero point two five, इतना तुम्हारा ब्याज मिल जाएगा। यानी कि सौ से चीज़ कितनी पहुंच गई, इतनी, यानी कि ये हटा दें तो ये हो गया, ठीक है। इसकी वैल्यू दी थी आठ हज़ार, कितनी दी थी आठ हज़ार, तीन जीरो चले गए तो दस की वैल्यू आठ हो गई, यानी आठ बटे दस गुणे एक वन जीरो दो पाँच, तो पाँच दूनी दस हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस हो गया, दो चौकू आठ हो गया, चार पंजे बीस हो गया, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ आंसर। अगला सवाल, जब एक संख्या से चवालीस घटाया जाता है तो यह साठ परसेंट कम हो जाती है। इस संख्या के तीन पांचवें भाग का मान क्या होगा? सिंपल है, एक्स मान लो संख्या, इससे चवालीस घटाया जाता है तो यह साठ परसेंट कम हो जाती है, यानी एक्स का साठ परसेंट देखो कितना हो गया ये, तो बीस तिया साठ, बीस पंजे सौ, यानी five x minus five into forty four बराबर हो गया थ्री एक्स। काट गुणा कुछ नहीं करना क्योंकि हमें तीन बटे पाँच भाग निकालना, तो क्यों करें, तो दो एक्स बराबर हो गया पाँच गुणे चवालीस, यहाँ से काट दो तो बाईस हो गया। अब पाँच गुणे बाईस का हमें तीन बटे पाँचवा भाग निकालना, तीन बटे पाँच, पाँच से पाँच बाईस तीन छियासठ आंसर। अगला सवाल, एक दुकानदार आपूर्तिकर्ता से माल खरीदता है, 125 बैगों की बिक्री के मूल्य के बराबर लाभ अर्जित करते हुए आपूर्तिकर्ता दुकानदार को 750 बैग बेचता है। आपूर्तिकर्ता का लाभ प्रतिशत क्या है? अब उसने देखो टोटल 750 बैग बेचे और जिसमें 125 का उसने प्रॉफिट लिया, यानी कि 750 पर 125 का प्रॉफिट जो घटा दें, 10 से 5 गया 5, 4 से 2 गया 2 और 7 से 1 गया 6, 625 क्या आ गया, कॉस्ट प्राइस आ गया। और प्रॉफिट कितना लिया, 125 बैग का लिया, ठीक है ना, ये प्रॉफिट हो गया उसका। तो यहाँ से देखो 25 से काट दो, 25 25 हम 625 और 25 पंजे 125, पाँच पाँच एकम पाँच, पचम पच्चीस, यानी एक बटे पाँच गुणे सौ, पाँच दूनी दस, बीस परसेंट का प्रॉफिट लिया। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या बहत्तर द्वारा विभाज्य होगी? तो बहत्तर से विभाज्य होने के लिए नौ अट्ठे बहत्तर, यानी कि आठ से तो पता है लास्ट के तीन नंबर देखते हैं, तो यहाँ से देखो पहले नौ का ही चेक कर लो, तो ठीक है पाँच तीन आठ एक नौ ये चला गया, सात दो नौ चला गया, नौ चला गया, आठ एक नौ, यानी कि ये नौ से कट जाएगी। चार दो छः एक सात दो नौ ये कट गए, और ये आठ एक नौ सात दो नौ ये भी नौ से कट गई। तीन दो पाँच पाँच चार नौ, तो सात दो नौ आठ एक नौ ये नहीं कटेगी। दो दो चार एक पाँच एक छः दो आठ एक नौ नौ छः तीन नौ ये भी कट जाएगी, यानी तीन संख्याएं कट गई नौ से। अब आठ से देख लो, आठ एकम आठ करेंगे एक बचा, फिर आठ एकम आठ ये आठ से नहीं कटेगी, आठ एकम आठ नहीं कटेगी, आठ एकम आठ आठ छंग अड़तालीस ये आठ से कट जाएगी। ये देखो आठ एकम आठ हो गया, पाँच बचा आठ सत्ते छप्पन हो गया, ठीक है। तो दो संख्याएं थी जो आठ से कट रही, लेकिन ये संख्या नौ से नहीं कट रही, तो आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ वाला। अगला सवाल, यदि ओ त्रिभुज एबीसी का लंब केंद्र है बीओसी 140 है, तो ट्रायंगल बीएसी का क्या होगा? देखो सिंपल सी बात है, बिल्कुल सरल सवाल था ये। ये हो गया ए बी सी, ये बी ओ सी लंब केंद्र हो गया 140, ये वाला पूछा गया। ये एक्स, हमेशा याद रखो एक्स प्लस, यहाँ पर इसको मान लो वाई, एक्स प्लस वाई बराबर 180 होता है जब क्या हो, ओ तुम्हारा लंब केंद्र हो, ठीक है। तो यहाँ आंसर क्या आ गया, 40 डिग्री। अगला सवाल, एक बेलन की ऊंचाई और उसका आयतन क्रमशः 15 सेंटीमीटर 2310 सेंटीमीटर के हुए संपूर्ण पृष्ठीय का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है total surface area 2 pi r h plus r. अब ये फार्मूला होता है, ये हर फॉर्मेट में याद रखो, 2 pi r h plus 2 pi r square, दोनों फॉर्मेट में याद रखना चाहिए। रीजन क्या होता है, देखो इस सवाल में जब हम करेंगे वॉल्यूम क्या है, पाई आर स्क्वायर बराबर है तेईस दस, एच की वैल्यू में पंद्रह पता है, पंद्रह से डिवाइड कर दो तो पंद्रह एकम पंद्रह आठ बचा और पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह चौकू साठ। अब हमें जैसे ही पाई आर स्क्वायर एक सौ चौवन मिला, हमें रेडियस समझ में आ गई सात सेंटीमीटर होगी। ये याद कराया हुआ है, जब सर्किल तुम्हारी रेडियस सात सेंटीमीटर हो तो एरिया होता है एक सौ चौवन, जब चौदह हो तो छः सौ सोलह, ये याद कराया हुआ। और तुम्हारा पर, परिधि कितनी होगी चवालीस, और जब चौदह रेडियस हो तो कितनी होगी अट्ठासी।
ठीक है, ये याद रखो ये चीज़ें। तो यहाँ पर देखो ये टू पाई आर क्या होता है, वृत्त की परिधि होती है, तो यहाँ पर रेडियस सात है तो क्या होगी चवालीस गुणे पंद्रह, एरिया पाई आर स्क्वायर एक सौ चौवन, ये तो मैंने निकाल ही लिया। बस पंद्रह चौकू साठ, पंद्रह चौकू साठ छियासठ हो गया, दो चौकू आठ हो गया। जैसे ही हमें आठ निकाला तो एक बार ऑप्शन जरूर देखो, दो जगह आठ मिल रहा है, लेकिन एक चीज़ देखो छः सौ से तो ज़्यादा होगा ना, तो आंसर मिल गया ना नौ सौ अड़सठ। तो इस तरीके से आप जल्दी कर सकते हैं। अगला सवाल, चालीस पुरुष का एक काम को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं, उनके काम शुरू करने के पाँच दिन बाद दस और पुरुष उनके साथ जुड़ गए, कुल कार्य कितने दिनों में पूरा होगा। देखो चालीस पुरुष का काम पंद्रह दिन का था, लेकिन कह रहा है उनके काम शुरू करने के पाँच दिन के बाद, यानी कि चालीस आदमियों का दस दिन का काम बचा, लेकिन दस पुरुष और आ गए, पुरुष कितने हो गए पचास, ये कितने दिनों में काम पूरा कर देंगे। तो यहाँ देखो पचास दूनी सौ हो रहा है, यानी कि एक्स बराबर आ गया आठ, यानी आठ दिन यहाँ लगे, पाँच दिन ये काम हो चुका, टोटल कितने दिन हो गए तेरह दिन। अगला सवाल, स्टील सीमेंट और टाइल्स पर किया गया कुल व्यय कितना है। तो देखो टोटल दिया था two two eight triple zero, ठीक है, ये वैल्यू हो गई हंड्रेड परसेंट। हमें निकालना किसका था, स्टील का, सीमेंट का और टाइल का, यानी कि नौ नौ अठारह अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस सौ और आठ छत्तीस सौ दस, छियालीस परसेंट की वैल्यू निकालनी थी। तो जो जीरो चले गए, यानी कि बचा कितना two two eight zero four six. अब यहाँ से जैसे ही गुणा किया छः अट्ठे अड़तालीस, आंसर मिल गया एकदम फटाफट। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। एक व्यापारी अपने माल का मूल्य 25% अधिक अंकित करता है और ग्राहक को 5% की छूट देता है। वह 1000 ग्राम वजन के बाट के बजाय 950 ग्राम वजन के बाट का भी उपयोग करता है। उसका कुल मूल्य प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल सवाल है बिल्कुल। जैसे मान लो 1000 ग्राम का मूल्य 1000 रुपये है, ठीक है। अब उसने 25% अधिक अंकित किया, यानी कि बारह सौ पचास रुपये हो गया। इस पर पाँच परसेंट छूट दी, यानी कि पचानवे परसेंट पे बेच रहा है। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, यानी कि दो हो गया, ये पच्चीस पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस, पच्चीस बारह सैंतीस हो गया, यानी कि दो सौ सैंतीस बटे हो गया दो, काट दो, दो एकम दो, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो सत्ते चौदह, दो पंजे, यानी कि वो ग्यारह सतासी दशमलव पाँच में बेच रहा है एक हज़ार ग्राम। लेकिन वो बहुत होशियार था, उसने दी कितनी चीज़, नौ सौ पचास ग्राम, यानी कि उसके पास से कितने की चीज़ गई, नौ सौ पचास रुपए की, यानी कि ये हो गया उसका सीपी। और बेचा कितने में, इतने पे, कितने का प्रॉफिट लिया, पाँच सात आठ से पाँच गया तीन, ग्यारह से नौ गया, दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच का प्रॉफिट लिया उसने। और कितने रुपए पे, नौ सौ पचास रुपये पे। परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड का गुणा, ये इधर चला गया, दो पॉइंट चले जाएंगे, तो उन्नीस बिना पचानवे, उन्नीस एकम उन्नीस, चार बचा, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस बिना, ठीक है, पाँच दूनी दस और पचपन, पच्चीस परसेंट आंसर आ गया। अगला सवाल।
एक व्यक्ति की 9 घंटे के लिए औसत ड्राइविंग चाल बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है। अपनी यात्रा के पहले तीन घंटे के दौरान उसने चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गाड़ी चलाई और अगले दो घंटे पंद्रह मिनट के लिए उसने अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गाड़ी चलाई। इसके बाद उसने अगले तीन घंटे तक नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल बनाए रखी। अंतिम पैंतालीस मिनट में उसकी चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा थी? देखो एवरेज स्पीड का सबको फार्मूला पता है कि टोटल डिस्टेंस बटे टोटल क्या होता है टाइम। तो एवरेज स्पीड हमें दी थी कितनी, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। टोटल डिस्टेंस निकालनी यानी तीन घंटे चाल क्या थी चौवन, यानी कि तीन गुणे चौवन प्लस दो घंटे पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट को चेंज करेंगे घंटे में एक बट साठ कर देंगे, पंद्रह चौकू साठ यानी चार दूनी आठ एक नौ बटे चार घंटे, और चाल क्या थी अड़सठ प्लस तीन घंटे नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, पैंतालीस मिनट घंटे में चेंज करेंगे बटे साठ हो गया, चाल थी एक्स और बटे क्या टोटल टाइम हमें पता था नौ घंटे, नौ से देखो कट जाएगा, नौ छक्का चौवन हो गया, नौ से नौ चला गया, ये दस हो गया, नौ पन्ना पैंतालीस, तो ये बहत्तर बराबर हो गया छः तिया अठारह और सत्रह चौकू अड़सठ होता है, प्लस का तीस और प्लस का एक बटे बारह। तो यहाँ देखो आठ सात पंद्रह हो गया, यहाँ से लगा एक दो एक तीन और तीन तीन छः हो गया, यानी बहत्तर बराबर पैंसठ प्लस एक बटे बारह एक्स, यानी कि बहत्तर और पैंसठ का डिफरेंस सात बासत्तर चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा आ गई चार। अगला सवाल, राज स्वयं सोलह दिन में एक घर बना सकता है जबकि सूरज पंद्रह दिनों में घर बना सकता है। राज और सूरज एकांतर दिन में कार्य करते हैं। यदि राज पहले दिन काम करना प्रारंभ करता है तो घर कितने दिन में बन जाएगा? देखो एक तरफ राज एक तरफ थे सूरज, सोलह और बारह, एलसीएम सबको पता है अड़तालीस आ जाएगा, यानी टोटल वर्क अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस। शुरू किसने किया? राज पहले दिन, यानी कि पहले दिन राज, फिर दूसरे दिन ये, यानी दो दिन में सात काम हो रहा है। कितने दिन में? टू डेज में। तो यहाँ करना है टोटल अड़तालीस काम, सात से डिवाइड करेंगे तो सात छक्का बयालीस, यानी कि छः दिन काम हो पाएगा, यानी टू डेज में छः दूनी बारह, बारह दिन में कितना हो गया, छः सत्ते बयालीस काम हो गया, बचा कितना अड़तालीस से बयालीस गया छः काम। अब नंबर किसका आएगा? अपने राज भाई का, यानी कि एक दिन काम करेंगे राज भाई तो छः से तीन गया, तीन बचा। अब कौन आएगा? सूरज आ जाएगा, यानी तीन बटे चार, यानी कि बारह एक तेरह इधर हो गया, तीन बटे चार इधर हो गया, आंसर आ गया। अगला सवाल, ए और बी का अनुपात इतना, बी सी का इतना, सी डी का इतना, ए डी का निकालना बिल्कुल सिंपल है। ए डी अगर ऐसा कभी भी पूछा जाए, देखो होता क्या है, A upon B multiply B upon C multiply C upon D. हाँ हो क्या रहा, सब तो कट जा रहा है, तो ये सब लिखने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट लिखो तीन बटे चार गुणे पाँच बटे छः गुणे बारह बटे सब, काट पीट के देख लो, जो कट रहा हो काट दो, चार तीन बारह, तीन दूनी छः हो गया, इधर कुछ कटे कुछ नहीं, पाँच तीन पंद्रह बटे चौंतीस आंसर। अगला सवाल।
जब किसी संख्या को दो सौ छियानवे से भाग दिया जाता है तो शेषफल पचहत्तर आता है। उसी संख्या को सैंतीस से भाग देने पर शेषफल क्या होगा? सिंपल से पचहत्तर में क्या करो, सैंतीस से भाग कर दो, सैंतीस दूनी कितना होता है चौहत्तर, सबको पता है। आंसर क्या आ गया, एक आ गया। अगला सवाल, चलिए हायर सेकेंडरी लेवल का चार अगस्त की shift 3 कंप्लीट हो गई। अब एक पेपर बचा है, उसको भी फटाफट कंप्लीट कर देंगे। आपके जीडी के भी पेपर आने स्टार्ट हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सोल्यूशन करवा देंगे, लेकिन थोड़ा पेशेंस बनाए रखो। एकदम से कुछ नहीं हो सकता, मैं अकेला हूँ, ऐसा नहीं मेरे पीछे पचास लोग बैठे हैं, अपना काम भी करना होता है, सब कुछ करना होता है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।